दोस्तों जस्ट अभी थोड़ी देर पहले SIPRI ने अपना नया yearbook रिलीज किया है। जब भी SIPRI यानी Stockholm International Peace Research Institute ये yearbook रिलीज करता है, सबसे पहली नजर जाती है किस देश के पास कितने nuclear weapons हैं। अब दोस्तों इसमें एक चीज देखने मिली जो देख के शायद आपको खुशी होगी, वो ये है कि फाइनली इंडिया ने पाकिस्तान को ओवरटेक किया है। जी हाँ दोस्तों, अब तक पाकिस्तान के पास इंडिया से अधिक nuclear bombs थे, लेकिन अब इंडिया ने जस्ट थोड़े से ही पाकिस्तान से ज्यादा nuclear weapons बना लिया है। पर दोस्तों यहाँ पे एक विचित्र चीज देखने मिली, चाइना दोस्तों एक अलग ही रेस में अकेला भाग रहा है। देखने वाली बात यह है, चाइना ने दुनिया में सबसे अधिक nuclear bombs पिछले साल बनाए हैं। दोस्तों ये इतने अधिक हैं कि भारत के पास जो कुल nuclear bombs हैं अकेले उसके आधे से अधिक चाइना ने बस एक साल में ऐड किया है। जी हाँ दोस्तों, चाइना रिकॉर्ड पेस पे nuclear bombs बना रहा है। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको बता देता हूं, देखिए इन टोटल नौ न्यूक्लियर आर्म्ड स्टेट्स हैं। यूएस है, रशिया है, यूके है, फ्रांस है, चाइना है, इंडिया है, पाकिस्तान है। इसके सिवा दोस्तों दो देश हैं जो कि एक नॉर्थ कोरिया हो गया और दूसरा इसराइल हो गया, जो कि लेटेस्ट एडिशंस बताए जाते हैं, नॉर्थ कोरिया जिसमें से एक है। अब दोस्तों ये सारे ही देश अपने न्यूक्लियर आर्सेनल्स को तो मॉडर्नाइज कर ही रहे हैं, इसके सिवा नए नए डिलीवरी सिस्टम भी बना रहे हैं जिसके द्वारा ये अपने न्यूक्लियर वॉरहेड्स को दुश्मन तक पहुंचा सके। अब दोस्तों यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि रशिया और यूएसए के पास अकेले दुनिया के नब्बे प्रतिशत nuclear bombs हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आइए जरा नंबर्स देखते हैं। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे इन टोटल दो हज़ार तेईस में अगर आप देखें तो इन्वेंट्री यूएस की थी पाँच हज़ार दो सौ चौवालीस की, जो कि दो हज़ार चौबीस में घट के पांच हज़ार चौवालीस हो गई, यानी कम हो गया क्योंकि ये अपने वॉरहेड्स को रिटायर कर रहे हैं। पर दोस्तों यहाँ पे एक चौंकने वाली बात यह है कि यूएस के जो nuclear weapons हैं नाइनटीन थर्टी एट ही केवल स्टोर्ड हैं, बाकी सत्रह सौ सत्तर डिप्लॉयड हैं, यानी बटन दबाना है और वो रेडी टू लॉन्च है कुछ घंटों में तो कुछ कुछ मिनट में, डिपेंडिंग अपॉन किसमें वो डिप्लॉयड है, मिसाइल सिलोज में है या अलग तरीके से कहीं पे न्यूक्लियर सबमरीन में है। तो within few minutes to hours ये सब कहीं भी अपने टारगेट को हिट करने में सक्षम है। वैसे ही रशिया भी अगर आप देखें तो इसके पास जो टोटल इन्वेंट्री थी दो हज़ार तेईस में पाँच हज़ार आठ सौ नवासी nuclear weapons की थी, ये घट के पांच हज़ार पांच सौ अस्सी हो गई और इसके साथ इसने भी अपने nuclear weapons रिटायर किए हैं। ये लोग हर साल करते जा रहे हैं। इनके बीच में एक डील भी था, स्टार्ट करके एक ट्रीटी था, जो कि अब ठंडे बस्ते में है। वैसे यहां पर दोस्तों जो भी है, एक चीज अगर आप देखें तो रशिया के पास भी सत्रह सौ दस nuclear bombs ऑलरेडी डिप्लॉयड हैं। दोस्तों जब हम कहते हैं ना डिप्लॉयड, डिप्लॉयड का मतलब है ये वो nuclear weapons हैं जो कि कहीं किसी डिलीवरी सिस्टम के साथ ऑलरेडी अटैच्ड हैं। टेक्निकली अलग शब्द होता है अटैच्ड, मतलब समझ लीजिए आईसीबीएम में इस वक्त ऑलरेडी तैयार है, या फिर बॉम्बर या फाइटर एयरक्राफ्ट है उसके साथ ऑलरेडी एसोसिएटेड है, क्रूज मिसाइल है तो उसमें डिप्लॉयड है, कोई न्यूक्लियर सबमरीन है तो उसमें ऑलरेडी सबमरीन कहीं पानी में छुप के बैठा हुआ है और उसमें वो मिसाइल्स में डिप्लॉयड है। आजकल तो दोस्तों रशिया की बात करें तो न्यूक्लियर टॉर्पीडोज भी हैं, तो इन सारे तरीकों से वो अलग अलग जगह पे डिप्लॉयड है। वैसे ही यूके की बात आप अगर करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूके के पास 225 पे स्टेटिक है, इन्होंने न्यूक्लियर वेपन ऐड नहीं किया है ना ही कम किया है। 225 इन टोटल nuclear weapons हैं, जिनमें से 120 डिप्लॉयड है, 105 स्टोर्ड है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे दुनिया में सबसे अधिक nuclear weapons, वैसे तो अगर टोटल इन्वेंट्री की बात करें तो वो रशिया है। वैसे यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि रशिया से अधिक nuclear weapons यूएस के इस वक्त डिप्लॉयड हैं। वहीं फ्रांस की अगर आप बात करें तो इसके पास इन टोटल इन्वेंट्री 290 न्यूक्लियर वेपन की है और वो एज it is रही है। इन 290 nuclear bombs में 280 डिप्लॉयड हैं, केवल 10 स्टोर्ड हैं। तो सब कुछ रेडी टू यूज स्टेट में इन लोगों ने रखा है। अब दोस्तों यहां पे देखने वाली बात यह है कि चाइना वो देश है जिसके पास 2023 में 410 nuclear bomb थे, 2024 में बढ़ के 500 हो चुका है। अब दोस्तों इन 500 बॉम्ब्स की अगर आप बात करें तो चाइना ने भी अब डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। 24 nuclear bombs चाइना के ऑलरेडी डिप्लॉयड हैं, केवल 476 स्टोर्ड हैं। ये एक नई चेंज देखने मिल रही है। चाइना भी वरना इंडिया के जैसा स्टोर करके रखता था, डिप्लॉयड स्टेट में नहीं रखता था। दोस्तों यहाँ पे इंडिया और पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया, इसराइल की बात करें तो इन सभी के nuclear weapons स्टोर्ड हैं, ये डिप्लॉय करके नहीं रखे। इंडिया के पास दोस्तों 2023 में 164 nuclear bombs थे, ये बढ़ के 2024 में 172 हो गया है, 172 हो गया है। वहीं पाकिस्तान का स्टैटिक है, 170 पहले भी था, अभी भी 170 है, यानी कि 2023 में पाकिस्तान ने नए nuclear bombs नहीं बनाए हैं। वहीं नॉर्थ कोरिया ने 20 nuclear bomb बनाए हैं 2023 में, इसके पास 30 बॉम्ब थे, इस बार बढ़ के ये 50 हो चुका है। वहीं इसराइल की बात करें तो 90 के 90 इनके टोटल nuclear bombs दस के दस हैं और ये सभी के सभी स्टोर्ड हैं, कोई भी डिप्लॉयड नहीं है। इन टोटल स्टोर्ड बॉम्ब्स कितने हैं आप अगर देखें तो वो 5681 हैं, डिप्लॉयड 3904 हैं। दुनिया के पास इन टोटल 12121 nuclear bombs हैं।
दोस्तों यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि चाइना में तेजी से nuclear bombs बढ़े हैं। एक साल में 90 nuclear bomb इन्होंने ऐड किया है। इंडिया का टोटल 172 है, यानी इंडिया का टोटल nuclear bomb का आधा चाइना ने बस एक साल में बनाया है। चाइना दोस्तों इन nuclear bombs को डिप्लॉय कर रहा है, यानी कि पीस टाइम में भी चाइना को कोई डर अब सता रहा है और वो रेडी हो रहा है, इनको डिप्लॉय करना शुरू हो रहा है। तो भारत को इसको सीरियसली देखना भी चाहिए। इसके सिवा अगर आप देखें तो ऐसा रिपोर्ट है, सिपरी ने ही कहा है कि चाइना के पास जो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो इस दशक के अंत तक यानी 2030 तक जितना रशिया के पास है, जितना यूएसए के पास आईसीबीएम है, उतना चाइना के पास होगा। जाहिर सी बात है इतना सारा आईसीबीएम होगा तो ये डिप्लॉयड स्टेट में भी ये जो nuclear bombs हैं अब धीरे धीरे बढ़ने वाले हैं, तो इसके लिए दुनिया को तैयारी करनी चाहिए। इंडिया की बात करें तो इंडिया में स्लाइट इंक्रीज हुआ है। आप देख सकते हैं nuclear weapons 164 से बढ़ के 172 हुए हैं, यानी कि आप देख ही सकते हैं 8 nuclear bomb हमने एक्स्ट्रा बनाया है पिछले साल में। अब दोस्तों यहाँ पे ऐसा सिपरी का कहना है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही अलग-अलग न्यूक्लियर डिलीवरी सिस्टम डेवलप भी कर रहे हैं। इंडिया से बड़े परेशान हैं क्योंकि इंडिया ने, आपको मालूम ही होगा, मीर सिस्टम ऑलरेडी उस प्रकार के मिसाइल्स टेस्ट किए हैं, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ सीएनएन में भी कवर किया गया है कि India multiple warhead single single ICBM में लॉन्च कर सकेगा। तो इसका मतलब यह है एक बार ये भी कहीं ना कहीं nuclear weapons एक बार मिलिट्री के पास, आर्मी के पास आना शुरू हो जाएगा तो कहीं ना कहीं nuclear weapons भी हमको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि वो single ballistic missile multiple warheads लेके जा रहा है, तो नंबर ऑफ वॉरहेड्स भी हमको बढ़ाने होंगे। पाकिस्तान का दोस्तों यहाँ पे ऐसा कह रहे हैं कि इंडिया का जो पूरा न्यूक्लियर डिटरेंट है वो पाकिस्तान के आसपास फोकस करता था, लेकिन अब चाइना पे हम फोकस करना बढ़ा रहे हैं, लॉन्गर रेंज वेपन्स हम बना रहे हैं, तो ऐसा सिपरी ने आइडेंटिफाई किया है दोस्तों। लेकिन यहाँ पे आपको मैं एक बात बताना चाहूंगा, आप भले देख रहे हैं इंडिया का नंबर 172 दिख रहा है, लेकिन दोस्तों ऐसे कई थिंक टैंक्स हैं जिनका कहना है ये नंबर इंडिया चुटकी बजा के बढ़ा सकता है। कारण है, कई थिंक टैंक्स का ऐसा मानना है कि इंडिया के पास ऑलरेडी 700 किलोग्राम से लेके 1 टन तक का वेपन्स ग्रेड प्लूटोनियम मौजूद है, भारत के पास है, जिससे वो 213 nuclear bomb तुरंत बना सकता है। और दोस्तों इतना ही नहीं, इंडिया आपको मालूम होगा प्लूटोनियम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर भी जल्द ऑपरेशनलाइज करने वाला है। अभी रिसेंटली मार्च की बात है जब उसका कोर लोडिंग भी हो गया था, मोदी जी स्वयं गए थे। तो एक बार ये रिएक्टर भी ऑपरेशनलाइज हो जाएगा तो ये प्लूटोनियम ब्रीडर रिएक्टर है, यानी इसमें प्लूटोनियम डालोगे और बदले में ये और प्लूटोनियम बना बना के देगा। तो इसलिए ये जो प्लूटोनियम भारत के पास रिजर्व्स हैं ये काफी तेजी से बढ़ने वाले हैं। तो India plutonium based nuclear bombs बड़े आसानी से बनाने वाला है, तो ये नंबर भी इंडिया चाहे तो बढ़ा सकता है, वो बात अलग है, इसको इस वक्त हम इंक्रीज नहीं कर रहे, लेकिन प्लूटोनियम तो हमने जमा करके रखा है। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप लोगों से निवेदन है जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें, 16,000 के आंकड़े पर हमारा नंबर जल्दी से पहुंचा दें। और साथ ही साथ हमें Instagram पे, Twitter पे फॉलो करें, किंजल अंडरस्कोर जी एस मेरा हैंडल है, मेक श्योर आप हमें यहाँ पे जरूर फॉलो करें। इसके सिवा Instagram पे जुड़ें और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, bharat samvad सब्सक्राइब करें। और एक वीडियो आ रहा होगा, इसको अवश्य देखिएगा, बेल आइकन तो जरूर दबाइएगा।